गलवान घाटी में भारत और चीन के बीच हुई हिंसक जड़प में ब्यार रिजिमेंट के 20 जवानों के शहीद हो जाने के बाद शहीद जवानों को याद करते हुए कॉंग्रेस ने उन्हें सलाम दिवस के रूप में मनाया। राज के विक्त मंतरी रामिश्वर उरौस स्वास्थ मंतरी सहीद कई कॉंग्रेसी नेता मौजूत रहे। इसकी जिमेवारी किसको होगी। रूप में समझते थे। लेकिन आज बहुत दुख और दुर्भागी भी है कि वर्तमान में जो सरकार है इस देश की। वो सरकार विदेश नेती के मामले पर पूरी तरीके से फेल हो गई है। जो हमारे पड़ोसी देश हैं वो आज हमको आखे दिखा रहे हैं। और चीन ने हद पार कर दी कि हमारे माभारती के सपूतों को माभारती के ही गोद में आकर लहू लुहान कर दिया। और जो अंतर राष्टिय कानून है उस कानून को उन्होंने पूरी तरीके से छत वी छत कर दिया।